बिहार के भागलपुर जीला में समा चुका है गंगा का पानी जहां भी देखिए पानी ही पानी ही नजर आएगा बाल का प्रकुप ऐसा छाया हुआ है मानो परले आ चुका है बता दें जिस कारण पटना जाने वाली रास्ता सलक मार्ग चंपा नाला पुल चंपा नगर में जो है उस पुल को बाधित कर दिया गया है वजह यह है कि भारी वर्षा लगतार वर्षा होने के कारण पुल में ध्वस्त हो जाने के कारण पुल को बाधित कर दी गई है या था या ठप कर दी गई है तो वहीं दूसरी तरफ सबोर कहलगा होकर सबोर भागलपूर जाने वाली सडक मार्ग को सबोर पुल के पास भी ध्वस्त हो जाने के कारण या तयात स्विदा बाधित कर दी गई है गंगा का पानी इस कदर उपनाया हुआ है कि लोग त्राहिमाम हो चुके हैं आप साफ देख सकते हैं गंगा का पानी किस कदर घर में घुस चुका है गंगा का पानी अपने लोगों को अपने आगोस में ले लिया है आप साफ निजारा दे सकते हैं देखिए यह हमारा खास रिपोर्ट